दोस्तों DiGi IndiA में आपका बहुत बहुत स्वागत है और आज मैं आपके लिए एक और नई वैकेंसी लेके आया हूं और ये वैकेंसी है सहायक जनसंपर्क अधिकारी के लिए। ये लेटेस्ट वैकेंसी है जो कि राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड द्वारा जारी की गई है। यहाँ पे डेट आप देख सकते हो इस नोटिफिकेशन की, चौबीस नवंबर को ये ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी किया गया है इसी वैकेंसी के लिए। और इस वीडियो में मैं आपको इस वैकेंसी के बारे में पूरी जानकारी देने वाला हूं कि टोटल कितनी वैकेंसी जारी की गई है, एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या मांगी गई है, ऑनलाइन आवेदन कब से शुरू होंगे और Last Date क्या रखी गई है ऑनलाइन आवेदन करने की, एप्लीकेशन फ़ीस कितनी लगने वाली है, एज लिमिट क्या रखी गई है और इसके अलावा सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ कि एग्जाम डेट क्या रहने वाली है। यहाँ पे एग्जाम डेट भी मेंशन की गई है इसी नोटिफिकेशन में, तो इस वीडियो को पूरा देखें और सारी इन्फॉर्मेशन आपको मिल जाएगी। तो अब सबसे पहले बात करेंगे टोटल वैकेंसीज की। तो यहाँ पे आप देख सकते हो टोटल पद जो है वो है छिहत्तर। यहाँ पे आप देख सकते हो इस टेबल में सहायक जनसंपर्क अधिकारी, यहाँ पे टोटल छिहत्तर पद अवेलेबल है। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं इसी ऑफिशियल नोटिफिकेशन में और सबसे पहले बात करते हैं आवेदन प्रक्रिया की। तो यहाँ पे Official Website दी हुई है, दो वेबसाइट के थ्रू आप ऑनलाइन आवेदन कर सकते हो। सबसे पहले तो RSMSSB की जो Official Website है उस पर जाके आप ऑनलाइन आवेदन कर सकते हो और दूसरी है एसएसओ की। तो ये दो Official Website है, इन दोनों में से किसी भी वेबसाइट के थ्रू आप ऑनलाइन आवेदन कर सकते हो, ऑफलाइन आवेदन नहीं कर पाओगे। अब आगे बढ़ते हैं और बात करेंगे एप्लीकेशन फ़ीस की। तो एप्लीकेशन फ़ीस में यहाँ पे सबसे पहले जनरल और ओबीसी क्रीमी लेयर की अगर बात करें तो साढ़े चार सौ रुपये एप्लीकेशन फ़ीस है और इसके अलावा ओबीसी नॉन क्रीमी लेयर और ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट्स के लिए साढ़े तीन सौ रुपये एप्लीकेशन फ़ीस है और एससी एसटी कैटेगरी की बात करें तो ढाई सौ रुपये एप्लीकेशन फ़ीस रखी गई है और इसके अलावा जितनी भी अदर कैटेगरीज है उनके लिए भी ढाई सौ रुपये ही एप्लीकेशन फ़ीस रखी गई है। तो ये बात हो गई एप्लीकेशन फ़ीस की। अब आगे बढ़ते हैं और बात करेंगे प्रवेश पत्र। तो प्रवेश पत्र ऑफलाइन जारी नहीं किए जाएंगे, ऑनलाइन प्रवेश पत्र ही जारी किए जाएंगे। और ऑनलाइन प्रवेश पत्र डाउनलोड करने के लिए आपको दो चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी, जिसमें आवेदन पत्र क्रमांक और टोकन नंबर। ये दोनों ही आपको जब आप ऑनलाइन आवेदन करोगे और जब आपका आवेदन सक्सेसफुली हो जाएगा तब ये दोनों नंबर आपको मिल जाएंगे और इन दोनों नंबर को आप संभाल के रखें जिससे कि आप आसानी से अपना ऑनलाइन प्रवेश पत्र डाउनलोड कर सकें। ठीक है, और इसके अलावा प्रवेश पत्र की जो सूचना है वो आपकी ईमेल आईडी पे भेजी जाएगी और मोबाइल नंबर पे भेजी जा सकती है। तो ये ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर जो भी आप दोगे ऑनलाइन आवेदन करते समय उनको एक्टिवेट जरूर रखें। अब यहाँ पे कैटेगरी वाइज डिवाइड कर दिया गया है इन सभी वैकेंसीज को। टोटल छिहत्तर वैकेंसी है और इनको कैटेगरी वाइज यहाँ पे डिवाइड कर दिया गया है, जो कि यहाँ पे आप देख सकते हो। अब आगे बढ़ते हैं इसी ऑफिशियल नोटिफिकेशन में और देखते हैं क्या क्या यहाँ पे मेंशन किया गया है इसी ऑफिशियल नोटिफिकेशन में। तो आगे यहाँ पे सैलरी के बारे में मेंशन किया गया है। यहाँ पे क्लियरली लिखा हुआ है एज पर सेवन्थ पे कमीशन सहायक जनसंपर्क अधिकारी को पे मैट्रिक्स के लेवल दस में रखा गया है, यानी कि स्टार्टिंग जो बेसिक पे होगी वो होगी तैंतीस हज़ार आठ सौ रुपये। तो ये बेसिक पे होगी सहायक जनसंपर्क अधिकारी की, जिसमें है मकान किराया भत्ता, महंगाई भत्ता, शहरी क्षतिपूर्ण भत्ता, विशेष वेतन, इन सारे भत्तों का लाभ आपको मिलने वाला है। और इसके अलावा दो साल का प्रोबेशन पीरियड होगा और इस पीरियड के दौरान आपको फिक्स सैलरी दी जाएगी, कोई भी भत्ता इस समय दे नहीं होगा। ठीक है, जैसे ही प्रोबेशन पीरियड दो साल के बाद में कंप्लीट होगा उसके बाद में आपको ये बेसिक पे और ये सारे भत्ते जो मैंने आपको बताया था ये सारे मिलेंगे।
और सैलरी के लिए मैं अलग से वीडियो बना दूंगा जिसमें सैलरी के बारे में सब कुछ मैं डिटेल में बताऊंगा कि प्रोबेशन पीरियड के दौरान और उसके बाद में कितनी सैलरी मिलेगी, कौन-कौन से भत्ते मिलेंगे, क्या-क्या कटौतियाँ होगी, हर साल इंक्रीमेंट कितना लगेगा। तो ये सारी चीज़ें आपको उसमें मिल जाएगी और वो आप चेकआउट कर सकते हो हमारे चैनल पर। अब बात करेंगे यहाँ पे एजुकेशन क्वालिफिकेशन की। तो एजुकेशन क्वालिफिकेशन के तौर पे यहाँ पे ग्रेजुएशन सिर्फ मांगी गई है। ग्रेजुएशन अगर आपने की है, चाहे वो किसी भी स्ट्रीम में हो, तो आप इसमें एलिजिबल होंगे। इसके अलावा तीन साल का एक्सपीरियंस मांगा गया है। समाचार पत्र कार्यालय या फिर राज्य सरकार और भारत सरकार के जनसंपर्क विभाग में पत्रकारिता का अनुभव आपको है तो आप इसमें एलिजिबल होंगे। और ये अगर आपके पास में नहीं है तो एक और ऑप्शन यहाँ पे अवेलेबल है, जिसमें अगर आपने पत्रकारिता में डिग्री या फिर डिप्लोमा किया है स्नातक के साथ में, ग्रेजुएशन के साथ में, और पोस्ट ग्रेजुएशन में हिंदी या फिर अंग्रेजी आपके पास में है तो आप इसमें एलिजिबल होंगे। और इसी के साथ में देवनागरी लिपि में लिखी गई हिंदी का व्यवहारिक ज्ञान और राजस्थान की संस्कृति का ज्ञान आपको होना चाहिए। अगर ये एजुकेशन क्वालिफिकेशन आपके पास में है तो बहुत ही अच्छा मौका आपके पास में है और इसको आप बिल्कुल भी मत गंवाना। सैलरी मैंने आपको बता दी है और डिटेल में जानना चाहते हो तो अलग से वीडियो भी अवेलेबल है, वो आप जान सकते हो। अब आगे यहाँ पे बात करेंगे एज लिमिट की। तो आपकी एज होनी चाहिए एक जनवरी 2022 को 18 से 40 साल के बीच में। और जितनी भी अदर कैटेगरीज है जिनको एज पर गवर्नमेंट रूल एज रिलैक्सेशन दिया जाता है उनको एज रिलैक्सेशन दे दिया जाएगा। अब आगे बढ़ते हैं इसी ऑफिशियल नोटिफिकेशन में और यहाँ पे बात करने वाले हैं ऑनलाइन आवेदन कब से कब तक आप कर सकते हो। तो यहाँ पे ये डेट लिखी हुई है 2 दिसंबर से लेके 31 दिसंबर के बीच में आप ऑनलाइन आवेदन कर सकते हो। इसी डेट के बीच में आपको ऑनलाइन आवेदन करना है और Last Date का इंतजार बिल्कुल भी मत करना। मैं दोबारा आपको बता रहा हूँ, Last Date का इंतजार बिल्कुल भी मत करना, क्योंकि लास्ट टाइम में सर्वर बिजी हो जाते हैं, टेक्निकल प्रॉब्लम आ जाती है, तो उसका सामना आपको नहीं करना पड़े। इसलिए आप जल्दी से जल्दी आवेदन इसमें कर देना। आवेदन कैसे करना है उसका भी स्टेप बाय स्टेप मैं वीडियो बना दूंगा जैसे आवेदन शुरू होंगे। अब यहाँ पे एग्जाम डेट भी अनाउंस कर दी गई है, यहाँ पे आप देख सकते हो ये है एग्जाम डेट, 13 फरवरी 2022 को इसका रिटन एग्जाम होगा। तो ये डेट फाइनल है। तो ये थी पूरी जानकारी इस वैकेंसी से रिलेटेड। फिर भी अगर आपका कोई भी डाउट है या कोई भी सुझाव आप देना चाहते हो इस वैकेंसी से रिलेटेड तो बेझिझक दे सकते हो। Thank you friends, thanks for watching this video.